या वीडियो मधे तुमचे स्वागत आहे। मागिल वीडियो मधे आपण द्वीपदी रेशिय समिकर्णान मधे बदल्या जानार्या समिकर्णान वर आधारीत काही उदहरने बगितली। आता अपन बगुयात कि अशा प्रकालचे प्रश्ण सोडवताना सामान्य पणे काई चुका हुँ शकतात। दिलेल्या समिकर्णाची उकल करा। प्रश्ण सोडवन्या साथी वीडियो थामवा और नंतर अपले उत्तर तपा सुन पहा। डावी कडिल बाजूस अचल पद प्राप्तकर्णया साथी सर्व प्रथम सम्पूर्ण समिकर्णाला एकस वाई ने भाग देवयात। जामुले समिकर्ण एक वदोन मेलतात। जानना अपन अश्या प्रकारे देखे लिहूशकतो। आपन बगुशकता कि समिकर्ण एक वदोन रेशिय समिकर्णे नाहीत। जर समिकर्णे एक वदोन मधे एक भागिले एकस बरोबर एम और एक भागिले वाई बरोबर एन पुनर स्थापित के ल्यास। आपन ही समिकर्णे रेशिय समिकर्णात समिकर्ण 3 वचार चारूपात लिहूशकतो। समिकर्णे 3 वचार ची कोण्ट्याही पद्धतीने उकल केल्यास एम बरोबर दोन और एन बरोबर तीन मेलतात। अता पुन्हा M बरोबर 1 भागिले X और N बरोबर 1 भागिले Y लिहून उकल के लियास, X बरोबर 1 भागिले 2 और Y बरोबर 1 भागिले 3 में तात। अशा प्रकारे परियाय 3 है योग्य उत्तरा है। जर आपन परियाय 1 निवडला असेल, तर सांगला प्रयातना है। परन्तु है अयोग्य उत्तरा है। करण प्रश्णांची उकल करताना, तुम्ही M वह N ची मुल्य शोधुन करलीत, पन त्याची पुढ़े उकल केली नाहित। वह M आणी N ची ही मुल्य, X वह Y ची मुल्य समझून परियाय 1 निवडला जे अयोग्य उत्तरा है। जर आपन परियाय 2 निवडला सेल, तर चांगला प्रयतना है। परन्तु है ही उत्तर अयोग्य उत्तरा है। करण जेवा प्रश्ण सोड़ोताना, तुम्ही समी करनाला X, Y ने भागाल, तेवा भागाकार करताना, तुम्ही चूग कराल। आणि तशीच पुढ़े अकड़ेवारी करत रहल्यास, अपल्याला X बरोबर एक भागीले 3 आणि Y बरोबर एक भागीले 2 मेरतात, जे अयोग्य उत्तरा है। आता अपल्याला कल्ले असेल कि या प्रश्णा साथी 3 है योग्य उत्तर का आहे। वर्गात शिक्षक देखील विद्यार्थ्यानना समझाउन सांगने साथी अशाच काहे उदाहरनांचा वापर करू शकतात।